दोस्तों Vivo Y78 Plus 5G को इस्मार्टफोन को लांच किया गया है जिसमें 6.78 इंच का OLED डिस्पले मिलता है 120 Hz रिफ्रिस्ट रेट दिया गया है जिसमें 100% तक DCI P3 का गेमट मौजूद है फोन में Android 13 OS दिया गया है जिसके ऊपर Origin OS OS UI की मौजूद है इसके रेर में Dual Camera का सेटप मिलत है जिसमें 50 MP का कैमरा है और OIS सपोर्ट है कमाल की बात है 2 MP का Micro Lens दिया गया है फ्रंट में Selfie के लिए फोन में 8 MP के कैमरा आता है वहीं Y78 Plus 5G के प्रूसरिंग की बात करें तो फोन में Snapdragon 695 चिप्षर दिया गया है इसमें 12 GB RAM तक का है 25 GB तक स्टोरेज है डिवाइस की पावर के लिए बात करें चाहरादर 500 मेश की बैटरी है जिसके साथ ही कंपनी ने 44 वाट का अगर मैं इसको दोस्तों प्राइस को लेकर फाने लेगर मैं बात करूं तो आपको कहीं ने कहीं 78 प्लस 5 जी को चीन में लॉंच किया गया है और 8 GB RAM के साथ 128 GB का स्टोरेज है जहां पर आपको 120,000 रुपे की बताई जा रही है वहां की करेंसी के हिसाब से मैं बता रहा हूं यहां के कनवर्जन करके इसका टॉप जो 12 GB RAM है उसका 24,000 रुपे के आसपास में है फोन को तीन क्लरस के लॉंच किया गया है जिसमें मून शेड़ो ब्लैक वांसन गोल्ड और इसकाई ब्लू शामिल है चीन के फोन को 26 अप्रेल को से शुरू की जाएगी यह मार्केट में यह कब कहां लॉंच होगा इसके बारे में भी तक कोई जानकारी नहीं है तो फिलाल दोस्तों यही सारी चीशें यहीं तक्रिती इंडिया में कब कैसे लॉंच होगा यही सारी चीज भी तक कंफर्म नहीं हुआ है लगिन उम्मीद बताया जा रहा है कि हो सकता हो हो या फिर ना हो लेट सीं देखते हैं अगर मन तक की लांस होगा कि नहीं होगा तो फिराद दोस्तों वीडियों तक कि वीडियों को पसंद आ जाए फिर जब लाइक करना शेर करना मिलता हूं मैंसे नहीं कि वडियों मतब तक के लिए टेक केर